अंकिता हत्याकांड के बाद पूरे प्रदेश भर में आक्रोश देखने को मिल रहा है और वहीं दूसरी ओर राजनीतिक दल भी लगातार पूरे मामले में सरकार के खिलाफ नारेबाजी कर रहे हैं। आज कांग्रेस ने पूरे प्रदेश भर के जिला मुख्यालय में राज्य सरकार का पुतला फूका और ankitabhandari को इंसाफ दिलाने की मांग की। देहरादून में भी कांग्रेस के कार्यकर्ताओं द्वारा सरकार के खिलाफ नारेबाजी की गई, पुतला दहन किया गया। कांग्रेस की प्रवक्ता गरिमा दसौनी ने कहा है कि ankitabhandari को जब तक इंसाफ नहीं मिल जाता तब तक इसी तरीके से लोगों में आक्रोश रहेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि प्रदेश में इस तरह की घटना होने के बाद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी को अपने पद से इस्तीफा देना चाहिए।
पूरे प्रदेश के जिला मुख्यालय, ब्लॉक मुख्यालय में आज पुतला दहन कार्यक्रम हुआ है। कल, अ, प्रेस वार्ता के जरिए हमने सारे तथ्य उजागर किए थे और अब हम इंतजार कर रहे हैं पोस्टमार्टम रिपोर्ट की। रिपोर्ट में क्या आता है, क्योंकि बिना फॉरेंसिक जांच के रात के अंधेरे में जिस तरह से रिजॉर्ट के ध्वस्तीकरण की लीपापोती की गई, आप कैसे रिजॉर्ट को हाथ लगा सकते हैं जब तक फॉरेंसिक जांच नहीं हुई, जब तक ये नहीं पता चल रहा है कि उस रिजॉर्ट में और कितनी लड़कियां लाई गई, किन किन के साथ इस तरह का अपराध हुआ है, कौन कौन वहां गेस्ट आते थे, किन किन गेस्टों के साथ अनैतिक कार्य के लिए अंकिता पर दबाव बनाया जा रहा था। अंकिता शायद इन बाईस दिनों की नौकरी में अपनी पहली सैलरी तक वो बच्ची नहीं ले पाई। बाईस दिनों की इस नौकरी में वो कोई गहरे राज इन आरोपियों के जरूर जान गई थी, जिसकी वजह से उसको अपनी जान गंवानी पड़ी।